आनंद मुहन अचानक से नितीश कुमार से मिलने क्यों पहुँच गया है? क्या जो ब्राह्मन ठाकुर विवाद चल रहा है, जो आरजडी के दौरा शुरू किया गया, उस मुद्दे पर चर्चा हुई? या फिर जाती है जनगंडा की रिपोर्ट आई है, उस में राजपुतो की जो अबादी बताई गई है, उसे लेकर चर्चा हुई है आनंद मुहन और नितीश कुमार के भी, या फिर लोगसभाद चुनाओं सर पर है, लोगसभाद चुनाओं में क्या सीट को लेकर सीट परकात के बाद बिहार की सियासी गलियारों में कعी तरह की अब चर्चाएं चलने लगी हैं, दोनों निताओं के बीच हुई सीक्रेट बात के बारे में अभी तक सारोजणिक रूप से कुछ नहीं कहा गया है, हाला कि जानकारों का मनना है कि दोनों निताओं के बीच 2024 लोकसवाद चुनाओं को लेकर सीड के उपर चर्चा जरूर हुई होगी जिहां ये सियासी जानकार मानते हैं इसके अलावा आपको याद होगा कि संसत का जो विशेश सतर था 18 से 22 सितंबर जो 5 दिन का सतर चला जिसमा महिला अरक्षन बिल पास हुआ उस दर्म्यान मनोजह जो रादत से राशवा सदस्य हैं उन्होंने ठाकूर का कुआ की कविता पाठ कर दी जिसके बाद बिहार में सियासी भुचा ला गया दो जाती ब्रामण और राजपूत के बीच विवाद बढ़ गया इसे लेकर आनन्द मोहन काफी आईग्रेसिव दिखे तो हो सकता है कि इस मुद्दे पर भी आनन्द मोहन जो है वो नितिस कुमार से बात किये हो आपको बता दें कि आनन्द मोहन राजपूतों के एक समय सबसे बढ़े निता ना सिर्फ बिहार में बलकी उत्तर-प्रतिस अजरकन के भी हुआ करते थे लेकिन आनन्द मोहन उसके बाद जेल चले जाते हैं सजयाफता हो जाते हैं और आप जब वो जेल से बाहर आए हैं तो इसके बाद एक बाद फिर से राजपूत राजनिती जो है विहार में उसके सिर्मौर बनने का प्रयास आनंद मुहन जरूर कर सकते हैं इसके अलावा नितीश कुमार राजपूतों के वोट बैंक को साथने के लिए भी आनंद मुहन को बाहर निकाले इस बात का आरोप भी लगा उनके उपर जब जी कृष्ण या गोपाल गंज के ततकाली इंडियम के हत्या के आरोप में आनंद मुहन जेल गया जेल मैनूल में बदलाव किया गया विहार सरकार की तरफ से इस मसले को लेकर भी चर्चा होई होगी या फिर एक और मसला है कि देखिया आनंद मुहन के बेटे जो हैं चेतन आनंद वो सिवहर से विधायक हैं राजद पार्टी में हैं और राजद से ही विधायक हैं ऐसे में उनका बयान पार्टी को रास नहीं आया और 30 सितंबर को तेश्वियादों ने मनुझा का साथ देते हुए चेतनानंद के खिलाब बयान दिया था तो ये भी एक मसला है हो सकता है कि आने वाले दिनों में चेतना आनंद मोहन और लवली आनंद यानि पूरा जो आनंद मोहन का कुनबा है उनका परिवार है वो जदिव में सामिल हो सकता है ये भी एक चर्चा राजनितिक गलियारों से लेके मीडिया गलियारे में चल रही है तो इस तरह के कई मामले हैं, लेकिन बड़ा सवाल यही है कि लोगसभा सीट, लोगसभा चुनाओ को लेकर, सीट बेटवारे को लेकर आनंद मोहन क्या नितीश कुमार के सामने अपनी मांग रख रहे हैं, वो आनंद मोहन जिनके बेटे राजत से विधायक हैं, इन दिनों त तजश्वी आदbers ने मनो जा का पक्स लिया, जो राशसभा में कविता परट किया गया, उस दर्मियान तजश्वी आदो ने ये साफ कहा, कि मनो जा ने जो कहा कुमार सही है, तर्क संगत है, नियाय संगत है, और क्याफी बुद्धिमान व्याब्दी आनंद मोहन का पूर झाल